आप घर बैठे कैसे पता लगा सकती हैं कि आपकी डिलीवरी में कितना समय रह गया है? ओवरऑल प्रेगनेंसी के दौरान जब आपकी डिलीवरी में 20 दिन समय रहता है तो आपका शरीर कैसे लक्षण दिखाता है? डिलीवरी के 15 दिन पहले कैसे लक्षण दिखाता है? डिलीवरी के 10 दिन पहले कैसे लक्षण दिखाता है? और साथ ही साथ जब 5 दिन आप दूर रहते हो अपनी डिलीवरी के, तब आपका शरीर, आपका मूड कैसे लक्षण दिखाता है? साथ ही साथ 1 से 2 दिन पहले कैसे लक्षण दिखाता है? और जब कुछ ही घंटे, 24 घंटे या फिर उससे भी कम समय रह जाता है, तब आपका शरीर क्या-क्या लक्षण दिखाता है। ओवरऑल अगर ये वीडियो आपने देख ली तो बहुत आसानी से जान लेंगे कि अब आपकी नॉर्मल डिलीवरी में कितना समय रह गया है। मैंने भी मेरी प्रेगनेंसी में किस हिसाब से पता लगाया था कि मेरी जो डिलीवरी है अब वो बहुत जल्द होने वाली है। जो भी नुस्खे, जो भी तरीके बताए जाएंगे इस वीडियो में, वो गांव की महिलाएं अपनाती है और उन सारे लक्षण को बहुत ज़्यादा नोटिस करती है। तो चलिए गाइस, इसी बात पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर चैनल पे आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। गाइस, जो लक्षण होता है ये हमारा शरीर बहुत बार दिखाता है, लेकिन हमें पता नहीं होता है ना कि ये लक्षण इंडिकेट कर रहा है। इस हिसाब से हम अपने शरीर को कई बार ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं, कई बार उसे हम नोटिस तक नहीं कर पाते हैं। अगर हम बात करें 20 दिन पहले कैसे लक्षण दिखते हैं, उस समय क्या होता है कि आप बहुत नज़दीक होते हैं अपनी डिलीवरी से, वज़न काफ़ी बढ़ा हुआ रहता है और बच्चे का जो सर होता है वो नीचे जा पहुंचा होता है। इस तस्वीर के थ्रू आप देख सकते हैं बच्चे का सर इसमें नीचे है, जो कि 30 वीक से ऊपर आप कभी भी जाएंगी तो आपके बच्चे का सर कभी भी नीचे हो सकता है। कभी भी कहने का मतलब है कि 32 वीक पे, 34 वीक पे या 36 वीक के अंदर बच्चे का सर जो है वो नीचे चला जाता है। जो पहली बार माँ बनती है उनके बच्चे का सर जल्दी नीचे जाता है। जो दूसरी बार माँ बनती है उनका बच्चे का सर 9वां महीना स्टार्ट होने के बाद नीचे जाता है। अब बात करें 15 दिन पहले कैसे लक्षण आते हैं। इस समय में आपको बहुत जल्दी रहेगी, मन ही मन लगेगा कि बहुत जल्दी से जल्दी डिलीवरी हो जाए, क्योंकि आपके शरीर के बहुत सारे बॉडी पार्ट में दर्द की समस्या हुई रहती है। 10 दिन पहले कैसे लक्षण अपीयर होते हैं? 10 दिन पहले जो होता है आपका शरीर ऐसे हार्मोन्स रिलीज करता है जिससे आपको फॉल्स कॉन्ट्रैक्शन होने लगते हैं। फॉल्स कॉन्ट्रैक्शन जिससे आपको लगेगा कि अब आपको लेबर पेन आ गया है, लेकिन वो लेबर पेन नहीं रहता है, वो आपका शरीर जो है वो बार-बार कॉन्ट्रैक्शन देता है, बार-बार संकोचन देता है आपके खुद के शरीर को नॉर्मल डिलीवरी के लिए तैयार करने में।
जैसे होता है ना कि कई बार हम शादी या पार्टी में जाने वाले होते हैं तो घर पे ही एक बार कपड़े को डाल डाल कर एक दो बार प्रैक्टिस करके देख लेते हैं कि इसमें हम बढ़िया लग रहे हैं या फिर उस ड्रेस में बढ़िया लग रहे हैं। सेम वही चीज़ है, लेबर पेन भी आने से पहले आपके शरीर को बहुत सारे कॉन्ट्रैक्शन को देता है, आपका शरीर एक संकुचन देता है जिससे आप मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाए। पाँच दिन पहले क्या होता है कि आपको एक म्यूकस प्लग रिलीज होता है। इस तस्वीर के थ्रू देख रहे हैं आप, एक ब्लड सा आना, इसे ब्लडी शो भी कहते हैं। तो इस तरह की चीज़ें आपके शरीर के साथ होने लगती है। एक से दो दिन पहले क्या होता है, ऑटोमेटिक सा आपके मन ही मन इतनी ज़्यादा एनर्जी आई रहती है कि बस अब बहुत हुआ, मुझे जो है वो डॉक्टर को अपने सपोर्ट करना है और अब कभी भी लेबर पेन आ सकता है, ऐसा आपके दिमाग में होगा। और हर समय सपना जब आप सोएंगी ना, सपने में कई बार ऐसा लगेगा कि शायद आपकी डिलीवरी हो गई, लेकिन वैसा कुछ नहीं होता। इतनी आसानी से डिलीवरी नहीं होती है, बहुत जटिल प्रक्रिया होती है बच्चे को इस दुनिया में लाने की। ये मैं डराने की कोशिश नहीं कर रही हूँ, लेकिन इतना बता दिया कि आसानी से नहीं होगा, बच्चे को बहुत मुश्किल से पुश करके बाहर निकाला जाता है, तब जाकर आपकी नॉर्मल डिलीवरी कराई जाती है। आई थिंक गाइज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे नीचे कमेंट कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, तब तक के लिए bye bye and take care.